हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को इश्किया ड्रामे की कास्ट की रियल सैलरी बताऊंगी। ये इन्फॉर्मेशन हमने पाक मीडिया टेक से ऑफिशियली ली है, जो कि बिल्कुल एक्यूरेट है। तो हमारे चैनल पे आपको जितनी भी इन्फॉर्मेशन मिलेंगी वो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट ट्रू होंगी। हानिया आमिर ने अब तक टीवी पे जितना भी काम किया है उनको सबसे ज़्यादा सैलरी इस ड्रामे को करने पे मिली है। जैसा कि आप सबको पता है कि हानिया आमिर ने अपने कैरियर का स्टार्ट फिल्म जनान से किया था। उस वक्त उनकी सैलरी इतनी ज़्यादा नहीं थी क्योंकि वो बिल्कुल अपकमिंग स्टार थी। तो वो कहती हैं जो उस वक्त उनकी पे थी और अब जो उनको पेमेंट मिलती है अगर वो उसको कंपेयर करती हैं तो उसमें बहुत बड़ा डिफरेंस है। इश्किया से पहले हानिया आमिर जितने भी प्रोजेक्ट कर रही थी उनकी सैलरी उन्हें चालीस से पैंतालीस लाख के दरमियान में मिल रही थी। इस ड्रामे में उनकी पेमेंट में बहुत बड़ा बूस्ट आया है। आ, उनको इश्किया ड्रामे के लिए सिक्सटी लैक्स की ऑफ़र हुई थी और उन्होंने इस ऑफ़र को एक्सेप्ट कर लिया। तो इस ड्रामे में जो उनकी टोटल सैलरी है वो सिक्सटी लैक्स रुपीज़ है। यूजुअली ड्रामों में स्पॉन्सर की पेमेंट इंक्लूड नहीं होती, लेकिन हानिया आमिर को जो इस ड्रामे में पेमेंट रिसीव हुई है वो इंक्लूडिंग स्पॉन्सर थी। जो उन्होंने इस ड्रामे में डिज़ाइनर ड्रेसेस पहने हैं, डिज़ाइनर ज्वेलरी पहनी है, तो इन सब की पेमेंट उनको सेपरेट नहीं मिली, बल्कि उनके सिक्सटी लैक्स में ही इनकी पेमेंट इंक्लूड थी। यानी कि इश्किया ड्रामे में उनकी फाइनल पेमेंट सिक्सटी लाख रुपीज़ ही थी। और फिरोज़ खान को यूजली ड्रामों में पचास लाख के आसपास ही ऑफ़र होती है, आ, तो इस ड्रामे में उनको अड़तालीस लाख रुपीस की ऑफ़र हुई। लेकिन इस ड्रामे में जो उन्होंने ब्रांड्स की एडवर्टाइजिंग की है, जो उनके कपड़ों की और डिफरेंट दूसरी चीज़ों की, आ, उसका उन्हें आठ से दस लाख रुपया अलग से मिला है। यानी कि ये पैसे उनके अड़तालीस लाख में शामिल नहीं थे। तो कुल मिला के उनका जो है साठ लाख के करीब इस ड्रामे से बन गया। क्या आप लोग ये जानते हैं कि रमशा खान ने अपने रोल के लिए फर्स्ट चॉइस नहीं थी? सबसे पहले इस रोल की ऑफर सबूर अली को हुई थी। बाद में डायरेक्टर और प्रोड्यूसर ने आपस में डिस्कशन के बाद ये डिसाइड किया कि ये रमशा खान को रिप्लेस कर दिया जाए सबूर अली पे, क्योंकि रमशा खान इस रोल के लिए ज़्यादा फिट बैठ रही थी और अब लोग भी रमशा खान के रोल को बहुत ज़्यादा पसंद कर रही हैं। रमशा खान ने इस ड्रामे में काम करने के लिए पैंतालीस लाख का एग्रीमेंट साइन किया था, जो कि इंक्लूडिंग स्पॉन्सर है। हानिया आमिर अपने वर्क को लेके इतनी पैशनेट हैं कि वो अपने ड्रामे की रेटिंग को रेगुलरली फॉलो करती हैं और अपनी एक्साइटमेंट अपने फैंस के साथ ज़रूर शेयर करती रहती हैं।
Oh my God, how is this still trending?
ये मैं आपको हानिया आमिर के बचपन की पिक्चर्स दिखा रही हूँ। वो बचपन में जितनी गोल गप्पू और क्यूट सी थी, अब भी वो उतनी ही प्यारी हैं। हानिया आमिर की फ़ैन फॉलोइंग पहले ही बहुत ज़्यादा थी, लेकिन अब इश्किया ड्रामे के बाद उनकी fan following day by day बढ़ रही है। हानिया कहती हैं कि इस ड्रामे की शूटिंग के बाद कभी भी मुझे थकावट फील नहीं हुई, क्योंकि वो कहती हैं मुझे लगता ही नहीं था कि मैंने एक्टिंग की है, क्योंकि मैं रियल लाइफ में जैसी हूँ मुझे इस ड्रामे में बिल्कुल वैसा ही दिखाया गया है। और जिस स्पीड से उनकी फ़ैन फॉलोइंग बढ़ रही है, इससे साफ पता लग रहा है कि लोग उन्हें आगे भी मज़ीद ड्रामों में देखना चाहते हैं, उन लोग उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे हैं।
बहुत बहुत खुश हूँ मैं कि लोग इतना अप्रिशिएट कर रहे हैं, मुल्क के लोग, मुल्क से बाहर सारे लोग इतना पसंद।
और आप लोग भी नीचे कमेंट करके हानिया को एडवाइस दें कि वो जितनी क्यूट हैं उन्हें इसी तरह के रोल करने चाहिए या फिर उन्हें सीरियस और नेगेटिव करेक्टर के बारे में भी सोचना चाहिए। तो I hope आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। So thanks for watching.
I love you, Meera.
यार। मैंने आज तक किसी रिलेशनशिप को इतना सीरियसली नहीं लिया।
Got a question. Who did let the dogs out?